Hello student, welcome to my channel Ajab Gajab English. जैसा आपको पता है, हमने अपने यूट्यूब चैनल पर इंटरनेशनल और National इंपॉर्टेंट डे की एक सीरीज़ चला रखी है और आज उसी सीरीज़ का थर्ड वीडियो है और थर्ड वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मार्च मंथ के international and national important days को। तो फिर बिना देरी किए चलिए डिस्कस करते हैं international and national important days of the month March. First March जो है हम सेलिब्रेट करते हैं as world civil defence day. Civil defence के लिए स्पेशल दिन जो है हमने रखा है और वो दिन कौन सा है? फर्स्ट मार्च का है। हर साल फर्स्ट मार्च को हम डेडिकेट करते हैं उन सभी डिफेंस को जो हमारे लिए हमेशा बॉर्डर पे तैनात रहते हैं ताकि हम चैन से सो सके। फिर आ जाता है आपका थर्ड मार्च। थर्ड मार्च जो है उस दिन हम दो चीज़ें सेलिब्रेट करते हैं। सबसे पहले है आपका वाइल्ड लाइफ डे और दूसरा क्या है, वर्ल्ड हियरिंग डे। जो वाइल्ड लाइफ है वो भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है और हेयरिंग पावर जो है वो भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। अगर हम सुन ही नहीं पाएंगे तो कैसे अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ा पाएंगे। तो ये दोनों स्पेशल दिन हम सेलिब्रेट करते हैं थर्ड मार्च को। फिर आ जाता है फोर्थ मार्च। फोर्थ मार्च हमने स्पेशली डेडिकेट किया है National सिक्योरिटी डे को। आपको पता है किसी भी नेशन के सिक्योरिटी कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, तो उस पर्टिकुलर सिक्योरिटी के लिए एक पर्टिकुलर दिन है और वो दिन कौन सा है, फोर्थ ऑफ मार्च है। और फिर आ जाता है eighth March, international women's day. International women's day जो हर साल हम मनाते हैं एट्थ मार्च को। लेकिन मैं यहाँ पर आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, एक दिन सिर्फ वुमेन्स के लिए क्या लगता है आपको काफ़ी है? मुझे तो नहीं लगता। मैं आप सभी से यही रिक्वेस्ट करूँ, ये नहीं कि मैं एक फ़ीमेल हूँ, बट मैं ये चाहती हूँ कि जिसने आपको बर्थ दिया है, चाहे आप मेल हैं या फीमेल हैं, क्या फ़र्क पड़ता है, एक लेडी जिसकी वजह से आप एग्जिस्ट करते हैं, तो क्या हम उस फीमेल को रिस्पेक्ट नहीं दे सकते? एक लेडी जो हर जगह, चाहे एज अ मदर, चाहे as a sister, as a wife, as a friend, as a beloved आपके साथ खड़ी है, क्या आप उसे रोज रिस्पेक्ट नहीं दे सकते? क्या हम इतने इतने ज़्यादा बिजी हो गए हैं अपने लाइफ में कि हम एक दिन सिर्फ निकालते हैं किसके लिए कि आज ही वुमेंस डे है और आज हमने लेडीज़ को रिस्पेक्ट देनी है? तो क्या ये सही है? सोचिएगा ज़रूर। अगर आप इस चीज़ को सोचेंगे तो आपको लगेगा कि हर दिन इंटरनेशनल वुमेंस डे हो सकता है अगर हम थोड़ी सी रिस्पेक्ट, थोड़ा सा प्यार हर उस फीमेल को दे जो भी हमारी ज़िंदगी में जुड़े हुए हैं। फिर आ जाता है second Thursday. Second Thursday and second Wednesday of the month March. Second Thursday जो है वो है world kidney day and second Wednesday जो है वो है आपका नो स्मोकिंग डे।
Smoking is injurious to health. आपने ये लाइन बहुत बार सुना होगा, लेकिन फिर भी ये जानते हुए कि स्मोकिंग जो है हमारी लाइफ ख़राब कर देगी, हमारी लाइफ ख़त्म कर देगी, लेकिन I don't know कि लोग स्मोकिंग क्यों करते हैं। तो नो स्मोकिंग डे को भी ना रोज़ सेलिब्रेट किया कीजिए और हमेशा ये प्रण लीजिए कि हमने तो स्मोकिंग करनी ही नहीं है। ये आपके लिए भी अच्छा है और आपके परिवार के लिए भी अच्छा है। फिर आ जाता है fifteenth of March. Fifteenth of March जो है हम सेलिब्रेट करते हैं वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे के लिए। कंज्यूमर, हम सभी के सभी कंज्यूमर्स हैं, हम सभी के सभी कंज्यूम करते हैं उस प्रोडक्ट को जो हमें फैक्ट्री से या फिर इंडस्ट्री से प्रोवाइड की जाती है। और हर कंज्यूमर का राइट है कि उसे हर चीज़ अच्छी मिले और ज़्यादा हमसे पैसे वसूल ना किए जाएं, एमआरपी से ज़्यादा कुछ भी ना मिले। तो हमारे लिए स्पेशल राइट है और उसे हम क्या बोलते हैं, वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे, और that is celebrated every year on fifteenth of March. Next जो है वो आपका आ जाता है सिक्सटीन्थ मार्च। सिक्सटीन्थ मार्च जो है वो National वैक्सीनेशन डे के नाम से हम सेलिब्रेट करते हैं। आपको पता है वैक्सीन हमारे लाइफ में कितनी इंपॉर्टेंस रखती है। अभी अभी 2019 से लेके 2021 तक और नाउ डेज ऑल्सो 22 में भी कुछ ना कुछ लक्षण या आप ये कह सकते हो कहीं ना कहीं प्रभाव है एक ऐसे पेंडेमिक का जिसने पूरे नेशन क्या पूरे वर्ल्ड को हिला कर रख दिया, that is Covid nineteen. दो वैक्सीन्स आई, एक तो है कोविशील्ड और एक है कोवैक्सीन, जिसने हर एक को थोड़ी सी हेल्प करी फर्स्ट डोज लेकर, सेकेंड डोज लेकर, और लोग रिकवर कर रहे हैं। तो याद रखिएगा वैक्सीन ज़रूर लगवाइएगा, क्योंकि अगर आप चाहते हैं कि आपकी फैमिली खुशहाल रहे, आप अपनी फैमिली को तभी खुश रख सकते हैं जब आप जिंदा रहोगे और सही सलामत रहोगे। तो वैक्सीन लगवाना तो कभी मत भूलिएगा। नेक्स्ट आ जाता है eighteenth of March. Eighteenth of March जो है हम सेलिब्रेट करते हैं ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज डे के लिए। ऑर्डिनेंस आपको पता है ये वो फैक्ट्री है जहाँ पे बारूद बनता होता है, तो उसके लिए स्पेशल दिन है और वो कौन सा दिन है, एटीन्थ ऑफ मार्च का है। ट्वेंटियथ मार्च जो है हमने दो चीज़ों को डेडिकेट किया है, इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस और दूसरा है world sparrow day. International day of happiness एक दिन स्पेशल की खुश रहा करो। क्या लगता है आपको एक दिन ही खुश रहना चाहिए? नहीं यार, इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस को सेलिब्रेट करो रोज और हमेशा खुश रहो, जियो और जीने दो। फिर है world sparrow day. Sparrow day भी हम सेलिब्रेट करते हैं कब? ट्वेंटियथ ऑफ मार्च को। फिर आ जाता है आपका twenty first of March. Twenty first of March जो है हमने डेडिकेट किया है तीन चीज़ों को। सबसे पहले तो है फॉरेस्ट्री डे, फिर है वर्ल्ड डाउन सिंड्रोम डे और फिर क्या है पोएट्री डे। और आपको पता है being a literature teacher I love poetry, ये मेरा फेवरेट सेक्शन होता है। जब भी मैं पोएम्स पढ़ाती हूँ मैं जितना एंजॉय करती हूँ, मुझे लगता है कि I am able to give my hundred and ten percent in poetry rather than fiction और नॉवल।
तो पोएट्री, वर्ल्ड पोएट्री डे, ये तो मेरे लिए भी बहुत स्पेशल है क्योंकि ये ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। फॉरेस्ट्री डे भी हम ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को सेलिब्रेट करते हैं and world down syndrome day भी हम ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को ही सेलिब्रेट करते हैं। Twenty second of March, twenty second of March जो है वो है वर्ल्ड वाटर डे। बूंद बूंद पानी बचाइए क्योंकि आपको पता है जल ही जीवन है, जल है तो कल है। इसी चीज़ को मद्देनजर रखते हुए world water day is celebrated on twenty second March every year. Then आ जाता है आपका twenty third March. Twenty third March जो है हम दो चीज़ों को सेलिब्रेट करते हैं, एक तो है आपका मार्टर डे और दूसरा है आपका वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे। आपको पता है ट्वेंटी थर्ड मार्च वही दिन है जब हमारे शहीद भगत सिंह जी को फांसी दी गई थी। आपको पता है भगत सिंह एक ऐसा यूथ आइकन जिसने सभी नेशन को, हर यूथ को पूरी तरह से चेंज कर दिया। जब आप भगत सिंह के बारे में पढ़ते हो ना तो आपके गूज़बम्प्स खड़े हो जाते हैं क्योंकि आप समझते हो कि एक तेईस साल का लड़का कितनी ही उसमें शिद्दत थी अपने नेशन के लिए कि उसने कुछ नहीं सोचा और अपनी ज़िंदगी कुर्बान कर दी है। किसके लिए? अपने नेशन के लिए, अपने नेशन के लोगों के लिए। जब भी मैं भगत सिंह के बारे में पढ़ती हूँ ना तो मुझे तो लगता है कि काश मैं उस टाइम होती और मैं उन्हें देख पाती अपने इन आँखों से, बट अफसोस कि ऐसा नहीं हो पाया। चलिए, तो ट्वेंटी थर्ड मार्च जो है स्पेशली डेडिकेटेड है क्या? शहीदी दिवस के लिए। और क्या है, ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च को हम सेलिब्रेट करते हैं मेट्रोलॉजिकल डे को भी। फिर आ जाता है आपका twenty fourth of March. Twenty fourth of March जो है आपका वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे है, टीबी डे। टीबी डे भी हम सेलिब्रेट करते हैं ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मार्च। इसका मतलब ये नहीं है यार कि हम टीबी को सेलिब्रेट कर रहे हैं या डिजीज़ को सेलिब्रेट कर रहे हैं, नहीं। ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मार्च को हम स्पेशली वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे मनाते हैं, जिसमें हम टीबी जो डिजीज़ है ना उसके बारे में लोगों को अवेयरनेस प्रोवाइड करते हैं कि यार टीबी जो है इस तरीके से होता है, आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए ताकि आप लोग क्या हैं सेफ रह सके। तो याद रखना, कोई डिजीज़ जो है हम उसे सेलिब्रेट नहीं करते हैं बल्कि उसकी अवेयरनेस जो है ना वो लोगों में क्रिएट करते हैं। स्पेशली एक दिन हमने रखा है किसी एक पर्टिकुलर बीमारी के लिए, जैसे हमने वर्ल्ड कैंसर डे भी था, तो कैंसर डे पे ये थोड़ी है कि हम कैंसर को सेलिब्रेट करेंगे। कैंसर आपको पता है कितना जानलेवा और ख़तरनाक बीमारी है, ठीक है। तो उस दिन हम क्या करते हैं ना, स्पेशली स्पेशली हम लोग क्या करते होते हैं कि हम लोग अवेयरनेस प्रोवाइड करते हैं उन लोगों को जिन्हें नहीं पता होता है। तो ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मार्च जो है स्पेशली डेडिकेटेड है क्या ट्यूबरक्लोसिस के लिए, that is TB के लिए।
Next is twenty seventh of March. Twenty seventh of March जो है वो है वर्ल्ड थिएटर डे के लिए। थिएटर आप सभी को पता है, being a literature student and being a literature teacher, मुझे तो जब भी मैं थिएटर का नाम सुनती हूँ तो मुझे याद आ जाता है हमारे शेक्सपियर, ठीक है। शेक्सपियर की जितने भी प्लेज हैं, जितने भी कॉमेडीज़ हैं, वो सारे के सारे थिएटर में दिखाए जाते हैं। और इंग्लैंड में एक बहुत ही अच्छा थिएटर है जिसका नाम है द ग्लोब, और वो बहुत ही पुराना थिएटर है और जिसे शेक्सपियर और उनकी पूरी टीम ने ही बनवाया था। तो जब भी कभी इंग्लैंड जाओ, ठीक है, तो द ग्लोब जो थिएटर है उसे ज़रूर विजिट करके आना। फिर आ जाता है आपका thirty first of March. Thirty first of March जो है डेडिकेटेड है international transgender day of visibility. इस दिन हम ट्रांसजेंडर के बारे में डिस्कस करते हैं और ट्रांसजेंडर को भी इक्वल ट्रीट करने के लिए हम लोगों को प्रेरित करते हैं, क्योंकि आपको पता है कई लोग जो हैं, मैं मेजॉरिटी की बात नहीं करती हूँ, अगर माइनॉरिटी में भी अगर हम किसी भी, किसी भी जेंडर को इक्वल ट्रीट नहीं करते हैं, इसका मतलब क्या है, हम ह्यूमैनिटी को गलत कर रहे हैं। We are human, being human कम से कम हम इतना तो कर ही सकते हैं कि जो अगला इंसान है, जो अगला ह्यूमन बीइंग है, उसे हम रिस्पेक्ट दें और उसे हम जजमेंट ना करें, उसे हम डिस्क्रिमिनेट ना करें सोसाइटी से। तो इसलिए हम ये पर्टिकुलर दिन थर्टी फर्स्ट मार्च जो है वो ट्रांसजेंडर्स को डेडिकेट करते हैं। चलिए, तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको लगे कि यहाँ पर आकर आपकी नॉलेज बढ़ी, आपने कुछ नया सीखा, तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम डिस्कस करेंगे अप्रैल मंथ के international and national important days को।